नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का हमारे यूटूब चेंपर बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों कुछ लड़कियां बाल लंबे काले घने बाल पाना चाहती हैं पर लाग कोसिस करने के बाद भी उनके बाल जल्दी जल्दी नहीं बढ़ते हैं लंबे और घने बाल पाना कोई आसान काम नहीं है आजकल जिस तरह प्रदूसान खराब जिवन सहली लोगों ने अपना लिये उससे बाल भढ़ेंगे नहीं बलकि समय से पहले जढ़ेंगे सफेll होने लाएंगे बालों का भरना कई बार धुल, मिट्टी, गन्दगी और प्रो पर हेर केयर ना करने दिक रुख जाती है कई बार केमिकल यूग शैमपू का इस्तिमाल करने भी बालों को बेजान बरा देते हैं जिससे बाल तूटने लगते हैं एक बार बाल तूटने लगें तो फिर उनका विकास नहीं हो पाता है तो दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसा घरेलूँ सेंपू बता रहा हूँ जिसे आप सेंपू की जयापर अपने बालों को धोने के लिए हपते में से दो बार इस्तिमाल करने जई आपके बाल काफी तही से लंबे काले घंए और चमकदार बनेगे दोस्तो धही अपने एंटी वेक्टेल गुरों के कारण रूशी से नेजाद दिलाता है और जड़ों को आराम देता है धही लंबे समय तक बालों को मौशरा ही रखता है धही जड़ों के स्वास्त में सुधार करता है धही जड़ों का पी एज इसका संतुलित करता है धही बालों को सिल्की बनाता है और उनमें चमक लाता है धही बालों को मुलायम बनाता है साथी बालों को जड़ने से भी रोकता है धही लेने के बालों दोस्तो अब आपको एक चमबच के बरापर बेशन एट करना दोस्तो दोस्तो बेशन भी हमारे बालों को धोने के लिए होता है कि से महारे बालों की Chocolate में काफी मदद मिलती है दोस्तों दोनु ची लेकर अब इसमें आपको आखरी चीज जो dolwe दोस्तो आप यहाँ पर नारील का तेल लें आपको पेरास भी तेल लेना जो इसमें 100% pure नारील का तिल होता है इसलिए यह हमारे बालों के लिए काफी अच्छा होता है तो आपको इसमें एक चंबसक्राबर नारील का तिल एह करना है दोस्तो नारील के तिल में antivetal और antifungal गुन होते हैं जो बालों को जू डेंडरफ संकमर से बचाते हैं वहीं इसमें मौजूद एंटी ऑक्षिन गुण बालों को मजबूत बनाते हैं और बालों की सुन्दरता को भढ़ाते हैं कई बार तनाप की वैसे बालों का जहना शुरू हो जाता है ऐसे में नारील के तेल में एंटी एस्टेट गुण भी होते हैं जिससे बालों का तूड़ना कम हो सकता है यह बालों को छथी होने से बचाता है और जब नारील के तेल में बेशन और धई मिलाकर बालों पर लगायाता है तो इसका असर और भी भढ़ाता है यह आपके बालों की हर बीमारी को दूर करने के लिए काफी अच्छा होता दोस्तो अब दोस्तो आपको इन तीनों चीनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरीके से दोस्तो यह आपका मिक्स होके एक पेस्ट बन के तयार है अब इससे यो बालों में लगाने का तरीका दूस्तों बुजिए, आप जो सैंपू की तरह इस पेस्ट को थोड़ा थोड़ा करके लें और अपने बालों में इसकी अच्छे से मालिस करें अपने बालों की जड़ों में कम चेकम आपको 2 मिनिट तक मालिश करनी है फिर इसके बाद बालों की जड़ों से लेकर पूरे बालों के उपर आपको इस पेस्ट को लगा लेना है और दोस्तों 5 मिनिट के लिए आपको लगा हुआ छोड़ दे रहा है आप इस पेट को सादा पानी से दोगत साफ पर लें दोस्तो इस रुपाय को करने से आपके बालों की ग्रोफ काफी तही से बढ़ेगी साथ ही आपके बालों का तूबना बंद होगा आपके बालों का विकास होगा आपके बालों में चमक आएगी तो दोस्तो आप इस वीडियो को जादा से आपने दोस्तों शेयर करें वीडियो को लाइक करें और हमारी यूटूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें जिससे की नहीं नी वीडियो नहीं जानकारियां आप तक पहुंचती रहे हमाप क्लिक फिल आएं कुछ इसा वीडियो तब तक लिए दोस्तों बाई बाई